हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू स्टॉक टॉक विद बिके जी इस बार हमने मोमेंटम स्टॉक आइडियास पे चर्चा करने के लिए चार स्टॉक चुने हैं एक है भारती Airtel, दूसरा है ISAB इंडिया, दूसरा है सुवेंट फार्मा लिमिटेड और लास्ट वन है ITC लिमिटेड तो चलो देखते हैं एक के बाद एक स्टॉक का चार्ट यहाँ पर आप देख सकती हो और भारती Airtel लिमिटेड का मंतली चार्ट है ये stock ने January 2003 में साड़े नो के भाव से एक अपना अप्मू श्टाइट किया और करीब चार साल के बाद October 2007 में 528 का हाई बना उसके बाद आप पूरा एक zone देख सकते हो stock एक 200 और 500 के करीब बीच में continuous 2007 से लेके 21 तक trade किया stock में always you can see here that it was in between the averages and never had a definite trend हमेशा यहां पे एक support आता था और हमेशा यहां पे एक resistance आते रहा ये stock को analysis करने के लिए हमने rate of change MACD और ADX indicator का सारा लिया है और तीनों में ऐसे indication मिल रहे है कि stock एक अच्छे खसे अपमों की तैयारी कर रहा है ये 2007 से लेके 21 की एक trend line है अभी अभी stock ने 619 का एक नया high बनाया है और जो ये मंतली chart है तो करीब करीब 19 से लेके 21 stock most of the time averages के उपर trade कर रहा है तो ये सब कारणों को देखते हुए हमें लगता है कि जो 2003 से लेके 7 का एक uptrend उसके बाद पूरा 7 से लेके 21 का एक consolidation zone और आप पूरा period देखोगे तो ये पूरा pattern है और 2003 से लेके किस तो हमें लगता है कि भारती एरटल जिसका current market price 600 साथ है वो आने वाले दिनों में उसका target 900 और 1100 आ सकता है और अगर ये stock बीच में नीचे आता है तो उसका buy area है 590, 573, 559, 545 और 537 और ये trade में 495 का stop loss रखना ज़रूर ही है ये है अगरा stock ISAB India Limited ISAB India ने October 2020 से 1293 से कपना अपमूँ स्टार्ट किया February 2021 में 2120 का ही बना stock में यहां से super trend positive mode में आ गई 200 DMA भी rising mode में आ गई इसके बाद stock आप देख सकते हो February 2021 से लेके August तक एक zone में trade कर रहा है continuous super trend का support लिया और continuous एक 1750, 1764 continuous A level पे एक support आते रहे और यहां पे stock थोड़ा थोड़ा resistance फेस करता रहा ये stock को analysis करने के लिए हमने KST, Arun Up and Down और MACD का सहरा लिया है और तीनों में एक primary एक indication मिल रहा है कि सायद ये stock में एक up trend स्टार्ट होगा और stock एक पूरा zone को पार करके आगे बढ़ेगा तो ये जो पूरा pattern है और जो indicators जो indication दे रहे है वो देखके हमें लगता है कि इस अब इंडिया जिसका current market price 1940 है उसका target आने वाले दिनों में 2700 आ सकता है और अगर ये stock बीच में नीचे आता है तो उसका buy area है 1925, 1800, 1705, 1610 और 1550 और ये trade में 1525 का stop loss रिपना जुरूरी है ये है अगला stock Subin Pharma इस Subin Pharma का weekly chart है Subin Pharma ने मार्च 20 से 87 का बाव से एक अपना अपमू श्राट किया September 20 में 416 लाग हाई बना थोड़ा सा correction 292 का low October 2020 में लेकिन पूरा आगर राइस देखो के तो बहुत ये वैलिड का रेक्षन यहां से continuous averages एक rising trend में है और super trend भी continuous एक positive mode में है इसके बाद stock ने वापस एक नया high बनाया 525 का और वापस एक narrow range में stock trade करने लगा यहां से 565 का high बना के stock ने वापस एक थोड़ा correction दिया 457 का low लेकिन आप देखोगे तो यहां से लेके rise जो है इसका एक बहुत ही valid correction यह stock analysis करने के लिए हमने ADX और ROC का सहरा लिया है और आप यहां देख सकते हो कि यहां अच्छी खासी एक trend डेवलोप हो रही है ऐसे indication मिल रहे है अब यह भी stock में एक अच्छी खासी green candle supported by volume एक 590 का पहले सब high का cross करके एक नया high बनाया है तो यह जो पूरा pattern है और stock जो continuous एक super trend और जो last वाला average है कभी उसको तोड़ा नहीं वो सब देखते हुए हमें लगता है कि stock एक मजबूत trend में है और आने वाले दिनों में सुवेन फार्मा जिसका current market price 589 है उसका target 1100 आ सकता है और अगर यह stock बीच में नीचे आता है तो इसका buy area है 551, 528, 519, 490 और 479 और ए ट्रेड में 425 का stopler जरूरी है तो यह है आज का अगरी stock ITC Limited ITC ने October 2020 में 163.5 का बाउस एक अपना अपमूश टार्ट किया December 2020 में 215.5 का हाई बना थोड़ा सा नीचे consolidation zone वाफ़स एक अच्छा uptrend February 2021 में 239 का नया हाई stock में आप देख सकते हो कि यहां से continuous 200 TMA uptrend में trade करने लगी है stock इसके बाद एक corrective zone में चला गया lower tops बनने लगे और stock दिरे दिरे एक छोटी downtrend में trade करने लगा लेकिन आप अगर देखोगे के पूरा अगर rise देखोगे यहां से यहां तक और यहां का जो correction एक अच्छा खासा valid correction है और आप यहां देख सकते हो continuous stock ने दोसों के करीब-करीब support लिया जो 200 TMA का एक range में पूरा support लेते अच्छा खासा वापस एक अपूर ट्रेंड में stock आ गया है फेबरॉरी 21 से लेके अगर्स का जो एक trend लाइन है और यह जो 216 का पहला high था उसको अभी अच्छी एक green candle के बाद ए यह high को stock ने previous जो अपना high को पार्क करके एक अच्छा खासा volume के साथ एक अच्छा बंद दे दिया है यह stock को एनालीज करने के लिए हमने KST, ADX और MACD का सारा लिया है और तीनों में अच्छी खासी positive trend डेवलप होने जा रही है ऐसे indication मिल रहे है stock ने जो February का index था Sensex और Nifty वो दोनों indices ने अपना February का high को पार करके एक नया zone में trade कर रहे है लेकिन यह stock पूरा underperform कर रहा है अभी लेकिन यह सब indicators का एक indication और stock में जो अभी एक जो narrow range और apex से एक possibility of a breakout जो अगला high को सायद पार करके stock आगे बढ़ेगा तो यह सब देखते हुए हमें लगता है कि ITC जिसका current market price 215 है उसका आने वाले दिनों में target 285 आ सकता है और अगर इस stock पीज में नीचे आता है तो उसका buy area है 211, 208, 206, 204 और 202 और A trade में 195 का stop loss रटना ज़रूरी है थैंक यू कर दो देखते हैं in the company. We do not act as a market-maker in securities of the company. We do not have any directorships or other material relationships with the company. We do not have any personal interests in the securities of the company. We do not have any past significant relationships with the company such as investment banking or other advisory assignments or intermediary relationships. We are not responsible for the risk associated with the investment or disinvestment decision made on the basis of this video.